प्यारे बच्चों, मैं हूं Guru Nitesh और आज हम लोग क्वेश्चन नंबर तेरह सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है कि कथन को देखें, एक हॉल की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दो अनुपात पाँच है। निम्न सारणी को पूरा कीजिए जो हॉल के कुछ संभव चौड़ाई और लंबाई को दिखाती है। ठीक है, हॉल की चौड़ाई मीटर में, हॉल की लंबाई मीटर में, यहाँ दस दिया हुआ है, यहाँ ब्लैंक है, यहाँ चालीस दिया है चौड़ाई में और लंबाई में यहाँ पच्चीस दिया है, पचास दिया है और ब्लैंक है। ठीक है, हम लोग सवाल को बनाते हैं, सॉल्व करते हैं। सवाल में दिया हुआ है कि हॉल की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात दो अनुपात पाँच है। तो इसका मतलब जो अनुपात दिया हुआ है वह अनुपात है कि चौड़ाई अनुपात लंबाई, और यह दिया हुआ है दो अनुपात पाँच, मतलब दो बटा पाँच, और बस इसी से हमारा सारा सवाल बनेगा। तो हम ये दो का अगर टेबल पढ़े तो दो में अगर हम पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको दस मिलेगा, और जितना से ऊपर मल्टीप्लाई करते हैं उतना ही से नीचे भी मल्टीप्लाई करते हैं। तो इसका मतलब पाँच में हम पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको पच्चीस आएगा। तो ये चीज़ आपको दिया हुआ है दस और पच्चीस। सेकेंड टेबल के लिए हम लोगों को दिया हुआ है दो बट्टा पाँच और ऊपर में है खाली स्थान और नीचे है पचास। तो हम लोग को देखना है कि पाँच को किससे हम मल्टीप्लाई करेंगे कि हमको पचास मिलेगा। तो जब हम आपसे पूछेंगे तो आप कहिएगा सर पाँच को दस से मल्टीप्लाई कर दीजिए पचास मिल जाएगा। तो जब हम न्यूमरेटर में हर में दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर वाले में है ना भी हमको किससे मल्टीप्लाई करना होगा, दस से मल्टीप्लाई करना होगा। आपसे पूछे कि दस को दो को दस से मल्टीप्लाई करने पर क्या मिलेगा, तो आप कहिएगा कि सर दो को दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो बीस मिलेगा सर। ठीक है, तो इसका मतलब ये हो जाएगा बीस बटा पचास। ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ जो ऊपर वाला खाली स्थान था यहाँ क्या आएगा, यहाँ आएगा बीस। फिर से अगर हम देखें कि दो बटा पाँच और अब दिया हुआ है ऊपर में चालीस और नीचे में बॉक्स दिया हुआ है ब्लैंक। तो अब अगर हम आपसे पूछें कि दो में किससे आप गुना करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे कि चालीस होगा, तो आप बोलेंगे सर दो में बीस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वो चालीस हो जाएगा। तो ऊपर वाले में अगर बीस से मल्टीप्लाई हुआ है तो नीचे वाले में भी बीस से मल्टीप्लाई होगा। तो पाँच को जब बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बीस पचे क्या होगा, तो आप बोलेगा सर सौ हो जाएगा। तो इसका मतलब कि ये हो जाएगा चालीस बटा सौ। तो इसका मतलब यहाँ चालीस पहले से दिया हुआ है, आपको क्या फिल कर देना है, सौ। ठीक है, तो देखिए बड़े आसानी से हम लोगों ने सारे इसके ब्लैंक को फिल कर दिया है। बस इतना ही काम हमको करना था। बहुत बहुत धन्यवाद।